दोस्तो क्रिकेर पॉलिटिक्स और बलूट से जूरी सारी लेटेस नीज के लिए हमारे चनल एपेम पिक्सेल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को ही प्रेस कर ले ताकि हमारे सारे फूचर वीडियो के नोटिफिकेशन आजाएंगे आप तक सबसे पहले दोस्तो इस जगह की लड़किया तरसती है मर्दों के लिए जी हां दोस्तो मैं बता रहा हूँ एसी जगह के बारे में जहां की लड़किया मर्दों के लिए तरसती है जी हाँ दोस्तों हमारे समाज में कहते हैं कि हर औरत पुरुष के बिना अधुरी है और हर पुरुष औरत के बिना अधुरी है शादी एक सब्द है जो किसी भी लड़की के चेहरे पर खुशी ला देता है क्योंकि शादी के बाद ही असल माइने में लड़की का अस्तित्व पता चलता है हर माबाप अपने बच्चे के लिए अच्छे से अच्छा लड़का और लड़की चुनते हैं क्योंकि शादी ना के बल दो लोगों का मिलन है बलकि ये दो परिवारों का मिलन भी होता है ऐसे में अगर आपको ये मालूम पड़े कि दुनिया में एक ऐसी भी जगा है जहां माता पिता को अपनी बेटी के लिए कुवारे लड़के नहीं मिलते हैं जिसकी बज़ाए से उन्हें कुछ ऐसा करना पड़ जाता है जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे जी हां हम बात कर रहे हैं ब्राजिल के ऐसे गाउं की जहां अठारा से तीस साल की लड़किया की जो संख्या है वो पुरिशों के मुकाबले आधिक है तो दोस्तों सबसे पिल आप इस वीडियो को लाइक कर दीजे बिकास आप लोग वीडियो देख लेते हो लेकिन लाइक तो कई बार तो इस गाउं में पूरिशों की कमी होने के बज़ bisa से यहां की लड़कियों की पूरी जिन्देगी बिना शादी के ही गज़र जाती है इस गाम में लड़कों की संख्या लड़कों के मकाबले बहुत कम है आंकडों की माने तो यहां करीब 600 माहिलाओं की आबा और उनके काम को संभाले इस गाउं में खेती, किसानी और इस गाउं के पुरुष ही नहीं बलकि महिला भी करती है क्योंकि यहां के पुरुष गाउं से दूर शहरों में रहते हैं तो दोस्तो आशा करता हूं कि यह जो वीडियो यह आपको ज़रूर पसंदा होगा और इसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए हमारे चनल को सब्सक्राब करके बेल आगन को प्रेस कर ले